हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ घर पे देसी मकई और चावल को भून करके बहुत अच्छा पफ बनाने की रेसिपी। तो देख सकते हैं ये भूनने वाला चावल इस तरह से ब्राउन कलर का आता है। दुकान में हमने बोल कर लिया हुआ था और भूनने वाला ऐसे अच्छा चावल आता है, murmura सा बन जाता है, बहुत अच्छा फूल जाता है, हल्का खाने में बिल्कुल murmura जैसे होता है उस टाइप का ये हो जाता है। और ये मकई को हम जैसे लाए थे उसके बाद इसको धोए सुखाए, उसके बाद हम इसको भून रहे हैं, क्योंकि मार्केट वाला भरोसा नहीं होता है कि उसमें गंदगी है, क्या है, कहाँ गिरा है, कहाँ धूल मिट्टी लगा है। इसको साफ़ सुथरा हमने करके और इसको सुखा करके हम चले अब भूनने के लिए। तो ये हमने नमक को गरम कर लिया है। ये ऐसा इसलिए दिख रहा क्योंकि इसको हमने बहुत बार यूज किया, इसलिए इस, इतना डार्क हो गया है। तो एक मुट्ठी हम चावल डाल रहे हैं, एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डाल करके थोड़ा सा रुकेंगे और उसके बाद रेगुलर चलाते रहेंगे। और देख सकते हैं ये किस तरह से इसके ऊपर देखने में आपको लग रहा होगा, थोड़ा सा चावल डाले और कितना सारा हो गया और बहुत अच्छा ये फूट जाता है, लवा सा हो जाता है, देख सकते हैं। और ये देख पा रहे होंगे ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, जब सब बहुत अच्छा से फूल जाए उसके बाद इसको निकाल लेना है, क्योंकि गरम ये नमक है तो जल जाएगा बहुत जल्दी। तो इसको हम पलटेंगे, छलनी में इसको छान लेंगे। तो डायरेक्ट इस तरीके से हमने छान लिया है। इसी तरह से सभी को हम छान कर बना लेंगे। एक बार फिर आपको हम दिखा रहे हैं कैसे छानना है। कोई सा भी छलनी आप ले सकते हैं जो झड़ जाए, जैसे नीचे से वो झड़ जाए। और इस तरीके से देख पा रहे होंगे कितना अच्छा से ये बिल्कुल अलग-अलग हो जा रहा है। तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको हमने भून लिया है और हम भून लेते हैं। उसके बाद हम मकई को भून रहे हैं। मकई को भी हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और थोड़ी देर के बाद इसको भी वैसे ही हम चलाएंगे। मकई जब फूटने लगता है तो बिल्कुल चेहरा पर भी आने का डर रहता है। तो जब फूटने लगे ज़्यादा तो हल्का सा ऊपर से कोई चीज़ रखना पड़ता है, जैसे हम प्लेट रखे हुए हैं, एक हाथ से ऐसे अलग ही रखे हुए हैं और इसको हम चला रहे हैं, सामने से मेरे ऊपर ना आए ना पड़े मेरे फेस पे। तो इस तरीके से हल्का फुल्का इधर उधर ये फूल करके जाता है। तो इस तरीके से देख पा रहे होंगे कितना अच्छा ये भी हमारा popcorn बन गया है, बिल्कुल देसी मकई से और देसी तरीके से। तो इस तरह से सभी को हम भून लेंगे और इसको छान लेंगे। ऐसे जाली में ये तो अपने आप छन जाएगा, इसको पलटने का ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से तो ये हल्का थोड़ा कम सूखा हुआ था, इस वजह से पूरा popcorn नहीं बना है, देखने में भी आपको लग रहा होगा। तो ऐसे ही सभी को हम बना लेते हैं और टाइट कंटेनर में इसको रख लेंगे। और ये मिर्च की चटनी के साथ बहुत टेस्टी लगता है। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल taranoorcooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। आप भी बनाइए और खाइए।